दोस्तों, आज मैं आपको patanjali के एक बेहतरीन प्रोडक्ट divya kanti lep के बारे में पूरी जानकारी दूंगा और इसके बारे में आपको जानना भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये आपके चेहरे को स्वस्थ, निरोगी, आकर्षण भरा और बेदाग बनाने के लिए भी काफ़ी प्रभावशाली लेप साबित हो सकता है। तो आप बिल्कुल भी चिंता मत करिए, मैं आपको इसके बारे में पूरी जानकारी दूंगा, जैसे इसके आपको चेहरे पर क्या-क्या फ़ायदे देखने को मिलेंगे, इसका इस्तेमाल करने का सही तरीका क्या है, क्या इसके कोई नुकसान भी हो सकते हैं, इसके अंदर ऐसी कौन सी जड़ी बूटियां डाली गई हैं जो इस प्रोडक्ट को इतना खास बनाते हैं, इसका इस्तेमाल करने से पहले आपको क्या-क्या सावधानी रखनी चाहिए, ये सारी जानकारी आज मैं आपको इस वीडियो में दूंगा। तो वीडियो को आप अंत तक देखना और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करना, जिससे आपको ऐसे ही हर प्रोडक्ट के बारे में लगातार जानकारी मिलती रहे। दोस्तों, इस divya kanti lep को अच्छे से जानने के लिए सबसे पहले हमें ये जानना होगा कि इसके अंदर ऐसी कौन सी जड़ी बूटियां डाली गई हैं जो इस प्रोडक्ट को इतना खास बनाते हैं। तो मैं आपको बताना चाहूँगा, इसके अंदर मेहंदी, आमा हल्दी, मंजीठ, जायफल, चंदन श्वेत, सुगंध बाला, एलावड़ी, एलोवेरा, स्पेटिका भस्म, कत्था, कपूर आदि ऐसे नेचुरल इंग्रेडिएंट्स डाले गए हैं जो इस प्रोडक्ट को इतना खास बनाते हैं। और मुझे सबसे ज़्यादा खुशी इस बात की है कि इस लेप को 100% नेचुरल इंग्रेडिएंट्स से मिलाकर इस लेप को बनाया गया है, तो इसलिए आप इस लेप को बिना किसी चिंता के इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलिए आइए जानते हैं इसके अद्भुत फायदों के बारे में। दोस्तों, अगर आपके चेहरे पर pimples की समस्या है, बार-बार pimples होने की समस्या हो जाती है, जो काफ़ी इरिटेटिंग सी समस्या है, कभी-कभी तो बड़े-बड़े से pimples हो जाते हैं, रेडनेस सा दिखता है, चेहरे में जलन सी होती है, तो इस लेप का यूज़ आपको करना चाहिए, क्योंकि जो इसमें इंग्रेडिएंट्स डाले गए हैं वो आपकी इन समस्याओं को दूर करने का काम करेंगे। तो अगर आपको एक्ने pimples की ज़्यादा समस्या रहती है तो इसमें आपको इसका बढ़िया फायदा देखने को मिलेगा। अगर आपके चेहरे पर दाग धब्बे से हैं तो उनको भी ये दूर करेगा। अगर आपको ब्लैक स्पॉट है, धूप के कारण आपका चेहरा डलना सा पड़ गया है और इस वजह से चेहरे में कालापन सा भी आ जाता है, तो मैं आपको बताना चाहूँगा इनमें भी इसका आपको काफ़ी बढ़िया फायदा देखने को मिलेगा, क्योंकि ये आपके फेस को साफ करेगा। अब आप फेस को साफ करने का मतलब ये मत समझना कि आपके फेस को गोरा करेगा।
अगर कोई आपसे कहता है कि इस लेप को लगाने के बाद आप गोरे हो जाएंगे, तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि ऐसी कोई भी क्रीम या दवाई नहीं है कि जिससे आप गोरे हो जाएंगे, और patanjali भी ऐसा कोई दावा नहीं करता है। लेकिन हाँ, इतना मैं आपसे जरूर कह सकता हूँ कि इससे आपका चेहरा साफ, स्वस्थ और निरोगी होगा। स्किन संबंधी आपको जो भी समस्याएं हो रही हैं उनको भी दूर करने के लिए ये divya kanti lep आपके लिए काफी फायदेमंद साबित हो सकता है। तो आपसे मैं इस प्रोडक्ट के बारे में ये तो जरूर कहना चाहूँगा कि अगर आपको ऐसी कोई समस्याएं हैं तो आपको इस प्रोडक्ट का इस्तेमाल जरूर करना चाहिए। तो चलिए आप जानते हैं इसका इस्तेमाल करने का सही तरीका। दोस्तों, इस दिव्य कांति के अंदर जो पाउडर है उसको आप उतना ही निकालें कि जितना आपके चेहरे पर अच्छे से लग जाए, और इसमें आप दूध या शहद या फिर गुलाब जल, इनमें से कोई भी एक चीज मिलाकर इसका लेप बना सकते हैं। या फिर इनमें से अगर कोई भी आपके पास एक चीज नहीं है तो इसमें आप पानी मिलाकर भी इसका लेप बना सकते हैं। कोई भी चिंता की बात नहीं है, आप कोई भी एक चीज मिलाकर इसका लेप बना सकते हैं। और इसके बाद आपको इस लेप को अच्छे से अपने चेहरे पर नीचे से ऊपर की ओर लगाना है। लेकिन ध्यान रहे, इस लेप को अपने फेस पे लगाने से पहले अपना फेस अच्छे से धो लें और सूख जाने के बाद ही इस लेप को अपने फेस पे लगाएं। और इस लेप को आपको अपने चेहरे पर एक से दो घंटे तक लगाए रहना है। और एक से दो घंटे के बाद जब ये अच्छे से सूख जाए तो उसके बाद आप अपने चेहरे को साफ पानी से धो लें। इस तरह से इस्तेमाल करने से आपको इसके काफ़ी अच्छे खासे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। दोस्तों, अगर बात करें इस divya kanti lep के साइड इफेक्ट की, जो आप पूछना भी जरूर चाहते होंगे, तो मैं आपको बताना चाहूँगा इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है, क्योंकि ये एक नेचुरल इंग्रेडिएंट से बनाया गया प्रोडक्ट है। लेकिन दोस्तों, एक नापसंद बात ये लगी कि इस लेप को एक से दो घंटे तक लगाए रखना है, जो काफ़ी लंबा समय है और कुछ लोगों को ये इरिटेटिंग सा लग सकता है। लेकिन ओवरऑल एक बात मैं आपसे ज़रूर कहना चाहूँगा कि ये लेप एक नेचुरल इंग्रेडिएंट से बनाया गया प्रोडक्ट है। अगर आप इसको एक से डेढ़ महीना यूज़ करते हैं तो आपको इसके पिंपल से रिलेटिव बढ़िया रिजल्ट देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों, ये थी इस प्रोडक्ट के बारे में कुछ महत्वपूर्ण भरी जानकारी। अगर आप चाहते हैं कि ऐसे ही हर प्रोडक्ट के बारे में आपको लगातार जानकारी मिलती रहे तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर करिए। अपना कीमती समय इस वीडियो को देने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।